करेंगे गफार अब तक पीएसल में कोई अच्छी कारकरदगी नहीं दिखाई आखरी गुरूब मैंच है देखते हैं उठा दिया है मवजूद तो हैं मगर देखते रहेंगे पहला च्छका च्छके के साथ आगाज कर दिया है आज कराजी के आज़ाइम खतरनाक लग रहे है तो पहला मुकाबला यहां पर केच करने के लिए तियार ते आज़ाइब पहले मुकाबले में केच ड्राप कर चुके हैं अक्तर मेंगल का बहुती बड़ा नुकसान हो सकता है कराची स्ट्राइकर्स के लिए अक्तर मेंगल को चांस देना बहुत बड़ी गल्ती होगी पाकिस्तान सिनली का गुरूप स्टेज के आखरी मैचिस होते हुए मुल्तान टाइकर्स और काराची स्टाइकर्स मदे मुकाबल गफार आए बहुत अच्छी बोल कीपर कलेक्ट नहीं कर सके यहां पे तो एक रंस आगे वहां से वाइड का इशारा तो दो रंस आते हुए मजीद गेंड के लिए तैयारा सिपाए गेंड की मिस हो गई पीछे चोका आएगा यकीनी जिया बाइस का चार रंस आते हुए मुल्तान टाइगर्स के खाते में एक बार फिर अक्तर मेंगल को आए उठा दिया फिलिक किया है कोई फिल्डर मौजूद तो नहीं है गेंड जाएगी चार रंस के लिए बाउंडरी के बाहर ये आ चुके हैं शेहकार जिनका था इंतिजार आसिफ आ चुके हैं देखते हैं आए गेंड की अच्छा शोट एरिशाद मौजूद हैं गेंड को छोड़ चुके हैं गई गेंड बाउंडरी लाइन के बाहर तो दूसरा चौका इनिंका आते हुए अब तक कोई छेका नहीं लगा पाए हैं आसिफ एक बार फिर उठा दिया इस मरतबा गेंड आ गई है बले पर देखते हैं और वहां पर दूसरे के लिए तेजी के साथ जाते हुए कमिंटरी पर पता चल रहा था कि ये छे रंस है मगर वहां पर देखना पड़ेगा तीन रंस तो ले चुके हैं अब देखना चुके थे मगर आखरी लमों में कैज ड्राप कर दिया तो तीन रंसाथ गए एक बार फिर त्यार गेंड करेंगे अक्तर मेंगल को रोशनाए गेंड की उठा दिया है कैज गफार मवजूद हैं देखते हैं और कैज ड्राप कर दिया ओ माई गोड दूसरा कैज ड्राप अच्छी गेंड बहुत ही स्विंग कराते हुए इर्शाद अच्छे फिल्टर है रोशन मौजूद हैं मगर गेंड पकड़ नहीं सके यहां से सदाम से भी निकलती हुए गेंड एक्स्ट्रा में रंसा आते हुए बाउंडरी नहीं लग रहे हैं मगर एक्स्ट्रा बन रहे तो तीन रंसा गए इसी गेंड में करने के लिए तयार इस्तिया को उठा दिया बहुत तेज शाट वहां एक रंसानी के साथ रोशन अच्छी फिल्डिंग कर रहे हैं तो इसके साथ अवर का एक्तिताम पांच अवर के एक्तिताम बेस्कोर पच्छास रंसे पांच अवर गेंड करने के लिए तयार इस मरतबा गेंड आ गई है सही बल्ले पे और गई बहुत दूर पहला च्छका ते दूसरा च्छका अख्तर मिंगर लगाते हुए बहुत शांदार बेटिंग दो में 11 आ चुके हैं आए फोल्टास गेंड मिस हो ग पर इस्तियाक जिस तरह के खिलाडी उनसे मिस होना फुल्टास गेंड मिस होना बहुत बड़ी सवाल खड़ा कर दिया है मुल्टान टाइगर्स के लिए आए गेंड की निकाल दिया आला शोट है बहुत अच्छा शोट है तीन रन लेंगे यहां पे पीसरी के लिए जाएं तो आखरी दो गेंडों पर देखते हैं कौन आते हैं दो बोले मौजूद हैं आखरी गेंड इननकी आखरी गेंड करने के लिए तयार इर्शाद इर्शाद तयार है मगर इंपार रेड़ी नहीं है अब देखते हैं आए गेंड की उठा दिया गेंड बले पर नहीं आई आसिप भई मौजूद वहां पर दो रन के लिए अच्छी तो यहां पर रन आउट हो जाएंगे वहां पर इस्तियाग रन आउट हो गए तो इसके साथ इनिंग का हो गया एक्तिताम तो टार्गेट यहां पर पूछें अकरम भई शांदार बॉलिंग करते हैं अपना तजरुबे का इस्तिमाल करते हैं और जल्दी विक्टे लेने की कोशिश करते हैं अब देखते हैं करेंगे गफार अब तक पीएसल में कोई अच्छी कारकरदगी नहीं दिखाई आखरी गुरूब मैचे देखते हैं उटा हैं मगर देखते रहेंगे पहला च्छका च्छके के साथ आगाज कर दिया है आज कराजी की आज़ाइम खतरनाक लग रहें नेदरलेंड वाला काम नहों जाया आज गफार गफार को गेंद करेंगा करम केच आउट होने का खत्रा इस्तियाक गेंद के नीचे आते हुए मगर ड्राप कर चुके हैं ओ माई गोड ये चांस मुल्तान टाइगर्स को बहुत मेंगा पड़ सकता है करम भई गेंद करने के लिए तैयार सामना करेंगे गफार एक चका लगा चुके हैं आए गेंद की सामने फिल्डर कोई मौजूद नहीं है दोरन के लिए जाएंगे शायद जियां दोरन से ले लेंगे आसानी के साथ लतीफ मौजूद थे मगर दोरन से रोक नहीं पाए बेट्समिनों को तो दोरन कम्पलीट तबा फिर तयार गफार को निकाल दिया बान उर बुक्टी मौजूद हैं दोरन से नहीं रोक पाएंगे जियां दोरन कम्पलीट करते हुए रोशन बहुत तेज भाग रहें आज आ रहें अक्तर मेंगल अक्तर मेंगल आ रहें आएक इनकी एक और चका गफार का दूसरा च ब्यूटुफुल शाट दूसरा चका एक मतवा फिर गफार सामना करेंगे अक्तर आये गेंद की तेज शाट है अक्रम मौजूद है वहां गेंद पकड़ने की कोशिश में छोड़ चुके हैं चोड़ चुके हैं चोड़ ओ माइगोड अक्रम भाई से चोड़ मिस्फिल्डिं होते हुए गेंद करने के लिए त्यार फिरी इट पे आये गेंद की सागत कर दिया चुके के साथ ब्यूटुफुल सेक्स आखरी मैच में जो इससे पहले वाला मैच था कराची गेंद करने के लिए तयार अक्रम भाई आये गेंद की उठा दिया ओमाइगोड पॉल्टी श शका गफार का यह चोथा शका फॉम में आते हुए मगर मैं वही बात करूंगा कि बड़ी देर कर दी मेरे बहां आते आते तो अगर यह मैच जीते भी हैं तो उनका चांस मुश्किल है कॉलफाइंग राउंड में पहुंचना करने के लिए तयार अक्रम भाई आये के इनकी खुछ जा रहा है कैज के लिए जी आँ कर लेंगे जी बहुत अची कोशिश विकेट निकाली तो बड़ी अच्छी बेटिंग करने के बाद गफार आउट होके जाते हुए तो अब आज उके नहीं बेटिंग के लिए सदाम आए इस मरतबा फुल टास गेंटी फेक दिया मिट विकेट पे लंबे च्छके के साथ पहला च्छका रोशन का पहला च्छका इनिंग्स में आते हुए आए गेंट की उठा दिया इर्फान मवजूद है वहाँ पे रोक नी पाए एक और छका आखरी छका चाहिए रोशन को ये मैच जीतने के लिए कराची यहाँ पे जीते हुए मैच नूर आए गेंट की उठा दिया है इर्फान तो बहुत बार है गेंट जाएगी चौके के लिए बौंडरी के बाहर तो यहाँ पे इंपार से पूछेंगे मैच वावर हो गया या नहीं तो यहाँ पे यह बड़ा मुकाबला कराची स्ट्राइकर्स फोम में आते हुए जीत चुकी है पहला मुकाबला यहाँ पे मुलतान टाइगर्स और कराची स्ट्राइकर्स का इक्तिताम हुआ तो कराची स्ट्राइकर्स के साथ यहाँ पे जीत चुकी है मैच तो दूसरा काबला यहां होने वाला है बहुत बड़ा तो मिलते हैं अगले वीडियो में लाइक करें सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को अला हाफिस